नमस्कार, आज मैं आपको एक ऐसा आसन बताने जा रहा हूं, उल्टा लेट कर करना है, बहुत सरल है, सभी लोग कर सकते हैं। ये आसन इतना इफेक्टिव है, खास करके महिलाओं के लिए, क्योंकि हर घर में ज़्यादातर महिलाओं को कमर दर्द की शिकायत होती है। slipdisc वालों के लिए तो ये आसन वरदान है। पीठ का, पीठ में दर्द हो, और हाँ, जिनको ऑक्सीजन बहुत कम हो, ऑक्सीजन लेवल बहुत कम हो, वो भी इस आसन से ऑक्सीजन लेवल को बढ़ा सकते हैं। इस आसन में प्राण जो है इतना सूक्ष्म हो जाता है, इतना सूक्ष्म हो जाता है कि आप ऑक्सीजन लेवल और आपका बढ़ जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं योगाचार्य Anuragjoshi, Vedant Yog यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए, कमर दर्द सबको है, slipdisc की समस्या देखेंगे हर घर में कोई ना कोई समस्या से ग्रसित है। ये शुरू करें। आसन का नाम है मकर आसन। इस आसन का नाम पड़ा है मगरमच्छ से, ठीक है। करना क्या है, आपको उल्टा लेट जाना है और दोनों हाथों की कोहनी को मिलाकर रखना है। पर ध्यान रखेंगे, जिनको पीठ में दर्द है उनको कोहनी मिलानी नहीं है, वो थोड़ा सा दूर रखेंगे, ठीक है। जिनको पीठ में बहुत ज़्यादा दर्द हो उनके लिए है, जिनको पीठ में हल्का सा दर्द हो चलेगा, ठीक है। दोनों कोने को मिला लेंगे और शोल्डर के नीचे ध्यान रखेंगे, आपका कोहनी शोल्डर के नीचे दोनों कोहनी मिला लेंगे और दोनों हाथ गाल पे रखेंगे, ठीक है, गाल पे रखेंगे। इसमें आप देखेंगे इसका जो इफेक्ट होता है दो बिंदु पर सबसे ज्यादा होता है। एक तो होता है लोअर बैक यहाँ पर, और एक होता है गर्दन के पीछे। यानी सर्वाइकल भी अगर आपको है, गर्दन में दर्द है तो भी ये आसन काम करेगा, ठीक है। और बस ऐसे दोनों हाथ गाल पे, दोनों पंजे पीछे से मुड़े हुए। अब करना क्या है आपको इस आसन में, आपको अपना जो ध्यान जो है ना, अपनी चेतना कहाँ लगानी है, दर्द के स्थान पर लगानी है। बस आंखें बंद करते हुए दर्द के स्थान पर आपको ये अनुभव करना है, कि दर्द मेरा ठीक हो रहा है, ठीक हो रहा है। फिर अपनी चेतना को, यानी स्पाइन नीचे से लेकर मेरुदंड और ऊपर तक, अपनी चेतना को नीचे से ऊपर दोहराना है, नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे। आंखें बंद करते हुए अपनी चेतना को ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, और दर्द के स्थान पर फिर हम अपने ध्यान को जमा देंगे और आप फील करेंगे ठीक हो रहा है, ठीक हो रहा है, ठीक हो रहा है। इस आसन को कितनी देर करना है तो आपकी जितनी क्षमता हो, इसको पाँच मिनट से लेकर दस मिनट तक, पंद्रह मिनट तक। फिर आप देखेंगे जैसे जैसे इस आसन करते जाएंगे ना, तो ये दर्द तो ठीक होगा, साथ साथ में क्या होगा, ऑक्सीजन लेवल आपका बहुत बढ़ेगा, हृदय आपका मजबूत होगा, ठीक है, और श्वास संबंधी अगर कोई रोग है वो भी धीरे धीरे ठीक होगा। मन आपका देखना, पाँच मिनट बाद देखना आपका मन जो है ना बिल्कुल शांत हो जाएगा धीरे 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 धीरे, क्योंकि इसमें जो श्वास की जो गति है वो स्लो हो जाती है। तो जितनी श्वास की गति स्लो होगी, धीरे होगी, उतना ही मन आपका शांत होगा, रिलैक्स होगा, ठीक है। तो पाँच मिनट से लेकर पंद्रह मिनट, बीस मिनट, शुरुआत में पाँच मिनट करें, इनफ है, और धीरे धीरे इसका अभ्यास बढ़ाते जाए। हर कोई कर सकता है। जैसे लगे कोहनी में दर्द हो रहा है, फिर थोड़ा नीचे आ जाए, वापस चालू कर दें। नीचे आते समय इस आसन में यह ध्यान रखना है कि झटके से ऐसे नीचे नहीं आना, ये बहुत महत्वपूर्ण है। किस तरह आना है, एक हाथ नीचे लाए, ये दूसरा हाथ नीचे लाए, फिर धीरे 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 वापस इस तरह आएंगे, ठीक। ये भी मकरासन पोज है और यहाँ पे आके हमको पैरों को फैला लेना है और बिल्कुल रिलैक्स हो जाना है। आप देखेंगे इस आसन में पीठ पर और कमर में बहुत खिंचाव आएगा। रीढ़ की हड्डी में खिंचाव आने से थोड़ी देर के बाद आप देखना आपको शरीर में ऐसा लगेगा कि कितनी ऊर्जा आई है, कितनी चेतना आई है, ठीक है। तो ये सभी लोगों के लिए है, सब सब कर सकते हैं इस आसन का अभ्यास। आज से शुरू करें, खासकर कमर दर्द और slipdisc वालों के लिए, ठीक है। धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।